गुडप डिंट्ऱ मारोईनी आपुलोफ आाएब कुछ बताऊंगी कि हारडिक्स डेटा को कैसे लिखता है अब यहाँ पर्ली की हाउ इकसा हाउ क्डिक्स लिखता है इसमें सबसे पहला आपका एक point है इसमें track अब ये इसमें question आ रहा ही कि track क्या है इसमें तो आपका track क्या है कि hard disk में जो platter होते है उसके उपर आपका round round line बनी रहती है आप ऐसे बोल सकते हो ऐसे ठीके उसमें line बनी रहती है उसी के उपर data लिखा जाता है उसी को हम लोग कहते हैं data track उसको हम लोग क्या कहते है data track अब next आपका होता है एक sector अब sector क्या है कि जो hardx में जो platter होता है उपर की एक track में कई सारे parts होते हैं उच्छ parts में जो data लिखाने के लिए बना जाते हैं उसी एक part को हम लोग सक्टर कहते हैं आपको सुक्टर ही समझ में आ रहा होगा sector मतलब parts कोई भी अगर सीज है उसको अगर हम लोग ने कितने डिवाइड किया और जो भी डिवाइड गया जिस पार्ट में उस पे कहां कहां डेटा लिखा हुआ है तो यह आपका हो जाएगा सिक्टर अब नेक्स्ट हो है आपका क्लस्टर अब cluster में क्या है आपका कि यह अपका hardest community के जो प्लेटर होता है प्लेटर में के उपर एक से ज्यादा सिक्टर होते हैं उसी एक से ज्यादा सिक्टर को हम लो ख्लेस्टर कहते हैं ठीक है और next है आपका cylinder इसमें आपके कि हार्डिक्स के सभी प्लेटर के ऊपर एक ही नंबर के सभी ट्रक्स को सिलिंडर कहते हैं तो हार्डिक्स के जितने भी प्लेटर से हार्डिक्स में जितने प्लेटर यूज हो रहे हैं उस प्लेटर के उपर के उपर के एक ही नंबर जो होते हैं उस सारे नंबर के जितने वे उसमें ट्रक्स होते हैं जो अभी मैंने बने बताई हैं इसमें इसको हम लोग इसमें एक लिए απο 30 अवया मतलब आप इसको आप विए चाहू तो आप ऐसे सकते हो खी it जो आकहिरे हर प के फ्रेटर एक ही नंबर के यूज हुए है आपका मतलब एक ही साइज के आपके तो इसको हम लोग कहेंगे सिलेंडर तो यह आपका कैसे कैसे डेटा को राइट करता है हार्डिक्स यह उसका आपका फंक्शन बोल सकते हो कि उसका फंक्शन हो गया अब हम डिसकस करेंगे टाइप्स ओफ हार्डिक्स इसमें आपका दो टाइपस है एक है आईडी पार्टा हार्डिक्स इसका फूल फॉर्म आपका हो जाएगा इंटीग्रेटिड ड्राइब इलेक्ट्रोनिक्स मैं यह लिग दे रहे हूं इंटीग्रेटिड ड्राइब इलेक्ट्रोनिक्स और पार्टा का आपका हो जाएगा पैर्लर एडवांस टेक्नोलोजी अटाश्मेंट तीक है आप इसको फिर सम्बोल दे रहे हैं पैर्लर एडवांस टेक्नोलोजी अटाश्मेंट पार्टा का हो जाएगा और आपका next है आपका SATA hard disk तो SATA hard disk में आपका क्या हो जाएगा कि serial, is for serial, serial advanced technology attachment hard disk आप पढ़ेंगे कि दोनों में कि क्या difference है आपका तो ये तो आपका 40 pins और data cable होता है इसमें जो भी आपका data cable use होता है वो 40 pins होता है इसमें और इसमें आपका क्या है 7 pins यूज होता है इसमें तो इसमें 40 pins होता है इसमें 7 pins यूज होता है तो obvious सी बात है कि यहाँ पे जिसमें ज़्यादा pins यूज हो रहे हैं तो उसमें ज़्यादा cost भी आएगा इस वज़ा से इसका जो uses है इसका इस समय काफ़ी कम use होता है आई डी का या पाटा का क्योंकि इसका एक ये भी था कि storage इसमें storage का जो मतलब की limitation होती है भी कुछ Avatar MB आप 2010 इसमें आपका क्या था कि storage काफी high था इस storage के limit की इसमें किते भी जिबी था कि इसमें हम कोई भी data store कर सकते हैं तो जनरली आपका पाटा आप यूज नहीं होता है, इसमें साटा हार्डिक्स यूज होता है, अब इसमें क्या है कि साटा में भी आपके थ्री है, साटा फर्स्ट, साटा सेकंड, लास्ट वन साटा थर्ड, यह आपके तीन से हैं इसमें, अब इस तीनों में आपका क्या है कि इस में इस तीन में इनकी जो मतलब कि डेटा बैंडविट होती है इसमें आपका होता है 150 mbps mbps साथा सेकेंड में आपका होता है 300 mbps साथा थर्ड में आपका होता है 600 mbps यह आपके मतलब की तीन हो गए आप इसमें यह भी है कि इसमें मतलब साटा हार्डिक्स में जो साइज अव लेबल थे उसमें आपके बहुत सारे साइज इसमें अव लेबल 16GB 32GB 64GB 128GB 256GB इसमें अव लेबल है 500GB लेबल है इसलिए सबसे ज्यादा यूज में आपका साटा होता है तन्यवाद